जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों तीन मोबाइल हमारे पास में है, इसमें फर्स्ट वाला रिसेंटली लॉन्च हुआ Realme 10 4G device और सेकंड रिसेंटली लॉन्च हुआ Realme 10 Pro 5G device और थर्ड वाला जो है Realme 8 5G 4G device है, जो कि कुछ समय पहले लॉन्च हुआ था। यहाँ पे दोस्तों हम चार्जिंग टेस्ट करने वाले हैं, जिसमें Realme 10 4G device में 33 वाट का सुपर वूक चार्जर मिलता है। बात करें Realme 10 Pro device की, इसमें आपको 33 वाट का सुपर वूक चार्जर मिलता है। सेम दोनों में ही सेम चार्जर मिलते हैं। और लास्ट जो डिवाइस है Realme 8 4G device, ये कुछ समय पहले लॉन्च हुई थी, इसमें डार्ट चार्जर मिलता है 30 वाट का। तो यहाँ पे हम तीनों ही डिवाइस में चार्जिंग टेस्ट करने वाले हैं। आपको बता दूं तीनों ही डिवाइस में दोस्तों 5000 mAh की बैटरी मिलती है। Realme 10 4G device में G99, 10 Pro device में HD 695 और Realme 8 4G device में आपको G95 processor मिलता है हीलियो का। चलिए दोस्तों देखते हैं इस टेस्ट में कौन सा मोबाइल सबसे आगे निकलता है, किसकी चार्जिंग सबसे ज़्यादा फास्ट हमें मिलती है। दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सेटअप दोस्तों हमारा तैयार हो चुका है। तीनों ही मोबाइल में आप देख सकते हो वन परसेंट चार्जिंग है। वन परसेंट टू हंड्रेड परसेंट हम यहाँ पे चार्ज करने वाले हैं Realme 10 4G और Realme 8 4G device में Realme UI 3.0 Android 12 का अपडेट है और Realme UI 4.0 Android 13 का अपडेट आपको Realme 10 Pro device में मिलता है। टाइमर को दोस्तों हमने स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पे अलग अलग टाइम स्टैम्प पे हम चेक करने वाले हैं कि कौन से डिवाइस में कितने परसेंट चार्ज हुआ है। पहले दोस्तों यहाँ पे हम 5 मिनट में चेक करेंगे एंड 5 मिनट के बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा डिवाइस कितना चार्ज हो चुका है। तो वीडियो को दोस्तों यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है, थोड़ा सा कट किया ताकि फटाफट से स्कोर मिले। 5 मिनट होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो 13% Realme 10, 11% 10 Pro और Realme 8 4G device ये भी 13% पे है। तो 10 और 8 जो है इक्वल चल रहे हैं। नेक्स्ट टाइम टाइम दोस्तों हमारा 10 मिनट का होने वाला है। यहाँ पे वीडियो को मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड एंड अगेन से कट किया है। फटाफट से स्कोर देखते हैं। यहाँ पे जो 10 है वो थर्ड ट्वेंटी टू परसेंट, ट्वेंटी पे 10 प्रो और 8 जो है वो 24 पे पहुँच गया है। तो 8 दोस्तों यहाँ पे जो है वो लीड कर रहा है। आफ्टर 15 मिनट अगर हम चेक करें तो तीनों ही मोबाइल का यहाँ पे स्कोर हमें ये मिलता है। Realme 10 जो है 29 पे पहुंच गया है, 27 पे 10 Pro और 8 जो है आप देख सकते हो 34% पे पहुंच गया है। तो 8 जो है Realme 8 ओल्ड डिवाइस है, लेकिन अभी भी ये काफ़ी अच्छे से लीड कर रहा है डार्ट चार्जर। वैसे दोस्तों तीनों ही डिवाइस का हमने सेपरेट अलग अलग टेस्ट भी किया हुआ है, चैनल पे अवेलेबल है। यहाँ पे डिमांड थी कि तीनों का एक साथ टेस्ट लेके आए, तो यहाँ पे 20 मिनट बाद हम देखते हैं 37 पे 10 पहुँच गया है, 10 Pro 35 और 43%। दोस्तों 43% पे Realme 8 पहुंच गया। ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट चल रहा है। देखते हैं ये अपनी फास्ट चार्जिंग मेंटेन कर पाता है या फिर पीछे हो जाता है। इस टाइम इस टाइम दोस्तों हमारा आधा घंटे का होने वाला है, हाफ आवर थर्टी मिनट, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आधा घंटा अगर हम चार्ज करते हैं तो आप देख सकते हो 10 जो है 52 पे पहुंच जाता है, 51 पे 10 प्रो और 62% पे यहाँ पे Realme 8 पहुंच जाता है। तो 50 मिनट चार्जिंग पे Realme 8 जो है 62 पे पहुंचता है। ये काफ़ी अच्छा स्कोर है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्जिंग चल रही है dart charging Realme 8 4G device में। तो अभी तक के अकॉर्डिंग यहाँ पे सुपर वूक चार्जर जो है, दोनों ही super VOOC charger dart charger से काफ़ी ज़्यादा पीछे चल रहे हैं। यहाँ पे 40 मिनट में हम चेक करने वाले हैं। Realme 10 आप देख सकते हो 867, 66 पे 10 Pro और Realme 8 जो है 4G डिवाइस ये 79% पे पहुँच गई है। तो भैया ऑलमोस्ट 13-14% से Realme 8 जो है वो आगे चल रहा है Realme 10 और 10 Pro से। तो अभी 40 मिनट के बाद हम 10 मिनट और इंक्रीज़ करते हैं, देखते हैं कि 50 मिनट में हमें क्या रिजल्ट मिलता है। 50 मिनट में आप देख सकते हो 80% पे 10 पहुंच गया है, 80% पे 10 प्रो है और 90% पे यहाँ पे Realme 8 पहुंच गया है। तो 10% Realme 8 ने अगेन से यहाँ पे लीड ले ली है। अभी तक की चार्जिंग हमने जितनी भी की है Realme 8 जो है आगे ही रहा है हर सेगमेंट में। दोस्तों जो नेक्स्ट टाइम स्टैम्प है वो हमारा काफ़ी ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हाफ आवर और वन आवर में अप्रॉक्सीमेटली हम यहाँ पे चेक करते हैं। वन आवर के बाद अगर आप रिजल्ट देखेंगे तो Realme 10 जो है वो 91, 92 पे 10 Pro और Realme 8 4G जो डिवाइस है 96% पे पहुंच गया है। जो लीड थी अभी यहाँ पे थोड़ी कम हो गई है, फिर भी यहाँ पे Realme 8 4G डिवाइस आगे है। अब दोस्तों यहाँ पे चार्जिंग बहुत कम बच गई है, तो हम फाइव फाइव मिनट में चेक करने वाले हैं। वन आवर फाइव मिनट यानी कि सिक्सटी फाइव मिनट टोटल में हम चेक करते हैं तो Realme 10 जो है 95, 95 पे 10 Pro और Realme 8 4G डिवाइस जो है वो 98% पे पहुंच गया है। देखते हैं पहले कौन चार्ज होता है। दो मिनट हमने और आगे कर दिए हैं। इसके बाद देखते हैं वन आवर सेवन मिनट में 97 पे 10, 97 पे 10 Pro और 99% पे Realme 8 4G डिवाइस पहुंच गया है। में भी कुछ और फैक्टर हो सकते हैं। चार्जिंग यहाँ पे थोड़ी सी स्लो ही मुझे लग रही है। वन आवर टेन मिनट यानी सत्तर मिनट में हम देखते हैं तो 99% पे Realme 10, 98% पे 10 Pro और 99 जो है वो पहुंच गया है Realme 8 4G डिवाइस. तो यहाँ पे काफ़ी आगे था Realme 8 4G device, but last की चार्जिंग काफ़ी स्लो हो रही है इसमें। अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों वन ओवर इलेवन मिनट में हम देखते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले चार्ज हो चुका है Realme 10 4G डिवाइस. यहाँ पे 10 Pro जो है 98 पे है और।
अप्रोक्सीमेटली 100% पे पहुंचने ही वाला है Realme 8 4G device. One hour twelve minute यानी कि 72 मिनट में हम देखते हैं Realme 8 जो है वो चार्ज हो चुका है 99% पे। यहाँ पे Realme 10 Pro डिवाइस है। कंपनी ने वैसे भी बोला था कि वन आवर 74 मिनट में 10 Pro चार्ज होता है। तो भाई लास्ट हमारा 10 Pro ही रह गया है। वन आवर 14 मिनट यानी 74 मिनट में अगर हम चेक करते हैं तो ये फुल्ली चार्ज हो जाता है। तो भाई फाइनल स्कोर कुछ इस तरह से है। सबसे पहले यहाँ पे चार्ज होता है Realme 10 4G डिवाइस, उसके बाद Realme 8 और लास्ट में 10 Pro। यहाँ पे जो Realme 10 डिवाइस है इसने 1 आवर 11 मिनट, Realme 8 ने 1 आवर 12 मिनट और Realme 10 Pro डिवाइस ने 1 आवर 14 मिनट का समय लिया है। यहाँ पे डिफरेंस उतना नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे विनर जो होता है Realme 10 4G डिवाइस होता है। Realme 8 ने भी काफ़ी अच्छी चार्जिंग की है, डार्ट चार्जर भी काफ़ी अच्छा चार्जर है, ओल्ड डिवाइस होने के बाद भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे मिलता है। तो ये था दोस्तों चार्जिंग टेस्ट। और भी बहुत सारे चैनल पे वीडियोस अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।